हरे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM HUB में एक बहुत ही गंभीर मुद्दे के साथ, जहां पे आप सभी जानते हैं कि वन विभाग में फॉरेस्ट गार्ड वाहन चालक की सीधी भर्ती हेतु 2021 और 2023, चूँकि 2023 में अभी भी जो है जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा है वो वहां पर फॉर्म भरवाया जा रहा है। उसी कड़ी में मैंने आपको कल भी एक न्यूज़ बताया था कि वित्त सचिव को पत्र लिखा गया है और नियमितीकरण तक वन विभाग में भर्ती पर रोक लगाएं, इस प्रकार का। और आज जो है देखिएगा मुख्यमंत्री से वन विभाग में हो रही सीधी भर्ती पर रोक लगाने की मांग किए गए हैं। बताया गया है कि वन विभाग में वन रक्षक के चौदह सौ चौरासी और ड्राइवर के एक सौ चौवालीस पदों पर सीधी भर्ती के में जो है प्रधान मुख्य वन संरक्षक के विज्ञापन जारी किया गया था और पैंसठ सौ दैनिक वेतनभोगी कर्मचारी जो श्रमिकों का भविष्य पर वो जो है कुठाराघात होगा। कांग्रेस सरकार में इन कर्मियों की हड़ताल के मंच पर आए भाजपा के सारे नेताओं में नियमितीकरण करने का वादा किया था और जन घोषणा पत्र में शामिल भी किया था। विधानसभा चुनाव में वन कर्मियों ने इसी उम्मीद में अपना समर्थन भी दिया था। ये सभी नेता आज डिप्टी CM, वन मंत्री, वित्त मंत्री और शिक्षा मंत्री है। कर्मचारी संगठन के पदाधिकारियों ने श्रीमती अलका चंद्राकर के साथ मुख्यमंत्री से मुलाकात कर सीधी भर्ती पर तत्काल रोक लगाने और पदों पर दैनिक वेतन भोगियों को नियमितीकरण की मांग की। मुख्यमंत्री ने रोक लगाने का आश्वासन भी दिया है। संगठन के प्रदेशाध्यक्ष और तमाम लोग जो है वहाँ पे गए हुए थे नियमितीकरण को लेकर और सीधी भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी करने पर आक्रोश था और इस प्रकार की बातें मुख्यमंत्री जी के समक्ष हुई है। अब देखिएगा, जो भी आप लोगों की वन रक्षक भर्ती के संबंध में आप लोगों की भर्ती अगर लेट होगी या रद्द होगी तो आप समझ सकते हैं कि ये जो दैनिक वेतनभोगी कर्मचारी है वो कंटिन्यू मुख्यमंत्री, वित्त मंत्री, वन मंत्री तमाम नेताओं से मिल रहे हैं, जिसकी वजह से आप लोगों की जो भर्ती है वो कहीं ना कहीं रुकते हुए नजर आ रही है। फिलहाल ये तो देखने वाली बात है कि जब तक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट नहीं आ जाता इस पर कुछ भी कहना संभव नहीं। अब देखने वाली बात है कि क्या होता है, लेकिन जो कुछ भी होगा हम इस पर नज़र बनाए हुए हैं और आशा करता हूँ कि जो भी है जल्द से जल्द सरकार निर्णय ले। वीडियो यहीं तक, आशा करता हूँ चीज़ें समझ आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।